दोस्तों, Cold वॉर में अमेरिका को जीत और सोवियत यूनियन को तोड़ने के पीछे एक बहुत बड़ा भूमिका अमेरिका के इंटेलिजेंस एजेंसीज का भी था। दोस्तों, Cold वॉर के दरमियान अमेरिका के द्वारा ऐसे ऐसे बड़े सक्सेस को हासिल किया गया जिसके बारे में सोवियत यूनियन के किसी भी एजेंसीज को भनक तक नहीं लगा। इवन एक समय ऐसा भी था कि सोवियत यूनियन को ये तक पता नहीं था कि उसके दुश्मन मतलब अमेरिका के पास डजन भर से भी अधिक Soviet fighter aircraft combat service में है। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को अमेरिका के एक ऐसे फाइटर Squadron के बारे में बताऊंगा जो एकमात्र सोवियत यूनियन के फाइटर एयरक्राफ्टों से ही लैस था और जिसका एक बहुत बड़ा भूमिका अमेरिका के जीत के पीछे था। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, कोई भी देश अपने एयरफोर्स को मजबूत करने के लिए फाइटर पायलटों के ट्रेनिंग के ऊपर बहुत ज्यादा महत्व देता है। इवन कई समय फाइटर पायलटों के ट्रेनिंग को और मजबूत करने के लिए कई तरीके के एक्सरसाइजों को भी आयोजित किया जाता है, जहाँ पे डोमेस्टिकली बिल्ट फाइटर एयरक्राफ्टों के द्वारा ही एक एनिमी को तैयार किया जाता है और उस एनिमी के खिलाफ एक प्रकल्पित लड़ाई को लड़ते हुए अपने एयरफोर्स के पायलटों को मजबूत बनाया जाता है। इसमें दोस्तों aircraft के पायलट को एक तरीके से असली लड़ाई के अंदर किस तरीके से लड़ा जाए उसमें भी अभ्यस्त बनाया जाता है। पर ऐसे ट्रेनिंग में कई बार कई तरीके के नियमों को भी तोड़ा गया। खास करके Cold वॉर के समय में अमेरिका के द्वारा एक ऐसे Squadron का निर्माण किया गया जो टोटली सोवियत मिग फाइटरों से लैस था। दोस्तों, अमेरिका के इस फाइटर Squadron को रेड ईगल कहा जाता था। 1977 में अमेरिका के Colonel Gail Peck और General Hoyt S. Vandenberg Jr के नेतृत्व में Constant Peg नामक एक प्रोजेक्ट के अंतर्गत Squadron नंबर 4477 का गठन किया गया। दोस्तों, ये वही Squadron है जिसे रेड ईगल भी कहा जाता है। दोस्तों, इस तरीके के Squadron के निर्माण का असल कारण अमेरिका को Vietnam में मिले हार है, जिसके बाद अमेरिका को ये आशंका लग गया कि शायद अमेरिका को आने वाले समय में भी ऐसे बड़े चैलेंजों में मुश्किलों का सामना करना पड़े और इसलिए ऐसे मुश्किलों को दूर करने के लिए एक ऐसा Squadron को गठन किया गया जो एयरफोर्स के पायलटों को प्रॉपर ट्रेनिंग दे सके और साथ में ये ट्रेनिंग दुश्मन के रियल फाइटर aircraft मतलब मिग के खिलाफ हो। और दोस्तों, इस प्रोजेक्ट में सबसे बड़ा मुश्किल था सोवियत एयरक्राफ्टों को हासिल करना। दुश्मन के एयरक्राफ्टों को कैप्चर करके उसे एक तरफ दुश्मन के एयरक्राफ्टों को कैप्चर करना जहाँ पे बड़ा मुश्किल काम होता है, तो वहीं पे कैप्चर करके उसे अपने देश वापस लाना लगभग नामुमकिन के बराबर है। और इसी वजह से अमेरिका के द्वारा खुफिया तरीके से पूरा दुनिया से सोवियत फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदने का प्रयास चलाया गया। दोस्तों, उस जमाने में सोवियत यूनियन के द्वारा निर्माण किया हुआ बड़े मात्रा के फाइटर aircraft दुनिया के कई सारे देशों के द्वारा इस्तेमाल किया जा रहा था और इस मौके का फायदा उठा के अमेरिका के द्वारा कई सारे देशों से आइदर सोवियत एयरक्राफ्टों को खरीदा गया या फिर एक्सचेंज के रूप में हासिल किया गया। इन देशों में युगोस्लोवाकिया, इसराइल, इजिप्ट जैसे देश भी शामिल था। 1980 के दरमियान अमेरिका के तरफ से चाइना से भी जे सेवन फाइटर एयरक्राफ्टों को हासिल किया गया, जो बेसिकली चाइनीज mig 21 था, मतलब चाइना के द्वारा mig 21 के टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हुए निर्माण किया हुआ क्लोन एयरक्राफ्ट था। दोस्तों, इस लिस्ट में इंडोनेशिया और सोमालिया जैसे देश के द्वारा भी बहुत बड़ा हिस्सा निभाया गया, क्योंकि उस जमाने में कई सारे ऐसे देश थे जो सोशलिस्ट कैंप से हटके अपने आप को अमेरिका के साइड में ला रहा था। इस मौके का भी फायदा अमेरिका को मिला और उन देशों के द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाले सोवियत फाइटर एयरक्राफ्टों को भी हासिल करने का अवसर अमेरिका के सामने आ गया। दोस्तों, रेड ईगल नामक इस Squadron में उस समय सोवियत जमाने के द्वारा निर्माण किया हुआ प्रमुख फाइटर एयरक्राफ्टों को शामिल किया गया था, जिनमें mig 17, mig 21, mig 23 जैसे फाइटर एयरक्राफ्ट भी था। इवन 1985 के एक डेटा को भी पब्लिक किया गया है, जिसके मुताबिक 85 में कम से कम अमेरिका के पास रेड फ्लैग Squadron में 26 सोवियत जमाने के फाइटर एयरक्राफ्ट था। दोस्तों, एक तरफ जहां पे इन एयरक्राफ्टों को हासिल करना और इसे खरीदना अमेरिका के लिए चैलेंजिंग बना हुआ था, तो वहीं पे और एक बड़ा मुश्किल था एयरक्राफ्टों को मेंटेन करना। अमेरिका ऐसे ही कहीं से भी जाके एयरक्राफ्टों के स्पेयर पार्ट्स को हासिल नहीं कर सकता था, क्योंकि इससे अमेरिका का ये खुफिया प्लान भी प्रकाशित होने का डर था। और दोस्तों, इसीलिए रेड ईगल Squadron में इस्तेमाल होने वाले एयरक्राफ्टों के मेंटेनेंस का जिम्मेदारी जनरल इलेक्ट्रिक को दिया गया, जबकि CIA मतलब अमेरिका के इंटेलिजेंस एजेंसीज के पास ये जिम्मेदारी था कि इसके रेयर पार्ट्स को हासिल किया जाए। खास करके पोलैंड और रोमानिया में तैनात अमेरिकी CIA एजेंटों के द्वारा एयरक्राफ्टों के रेयर पार्ट्स को हासिल किया जाता था। दोस्तों, एयरक्राफ्टों के हासिल के और इसके स्पेयर पार्ट्स और मेंटेनेंस के मुश्किलों के अलावा एयरक्राफ्ट के पायलटों के लिए भी एक बहुत बड़ा मुश्किल था, और ये मुश्किल था एयरक्राफ्टों को लेके कम से कम जानकारी होना। दोस्तों, अमेरिका के इन पायलटों के पास एयरक्राफ्टों के रिलेटेड टेक्नोलॉजिकल डेटा या फिर एयरक्राफ्टों के ऑपरेशनल कैपेबिलिटी के बारे में कोई भी जानकारी नहीं था। इस वजह से इन एयरक्राफ्टों को कभी भी अमेरिकी पायलटों के द्वारा खराब वेदर कंडीशन में या रात में उड़ाया नहीं गया, क्योंकि इससे पायलटों के लाइफ के ऊपर भी एक तरीके के रिस्क हो सकता था। इवन इसके अलावा अमेरिका के पायलटों के द्वारा जितना भी सीखा गया वो असल में अपने ही गलतियों को सुधारते हुए सीखा गया। मतलब एयरक्राफ्टों के पायलटों के द्वारा एयरक्राफ्ट को फ्लाई करने के साथ साथ ये भी जानकारी हासिल किया गया कि एयरक्राफ्टों में क्या खामियां हैं और एयरक्राफ्टों के पास क्या खूबियां है। Red Eagle Squadron के पायलटों को ऐसे सबसे अधिक मुश्किलों का सामना mig 23 एयरक्राफ्टों को लेके हुआ। इन एयरक्राफ्टों के रफ्तार की वजह से पायलटों के द्वारा सबसे अधिक इन्हीं एयरक्राफ्टों को पसंद किया जाता था, लेकिन जब पायलटों की तरफ से एयरक्राफ्टों को फ्लाई किया गया तो उन्हें महसूस हुआ कि एयरक्राफ्ट कई कई समय अनस्टेबल हो जाता है और इस वजह से एयरक्राफ्ट को हैंडल करना काफी मुश्किल होता है। दोस्तों, 1984 के 25 अप्रैल के दिन लेफ्टिनेंट जनरल रॉबर्ट बॉन्ड द्वारा ऐसा ही एक एयरक्राफ्ट को फ्लाई किया जा रहा था और ये एयरक्राफ्ट क्रैश हो गया। दोस्तों, एयरक्राफ्टों के जानकारी को छुपाए रखने के लिए अमेरिका के स्पेस एजेंसी मतलब नासा के तरफ से भी एक बड़ा मदद किया गया, क्योंकि अगर क्योंकि अगर इसके जानकारी को छुपाया नहीं रखा जाता तो ये दुश्मन को सरप्राइज नहीं कर सकता था। रिपोर्टों के मुताबिक अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा के तरफ से सोवियत सैटेलाइटों के गुजरने के समय को भी बारीकी से कैलकुलेट किया गया और हर समय सोवियत सैटेलाइटों के ऊपर नजर रखा जाता था। और इस वजह से जब नेल्स एयरफोर्स बेस मतलब अमेरिका के जिस बेस में इन एयरक्राफ्टों को तैनात किया गया था, उस बेस के ऊपर से जब सोवियत सैटेलाइट गुजरता था तो इन एयरक्राफ्टों को आइदर हैंगर में छुपा दिया जाता था या फिर कमाफ्लाज के द्वारा ढक दिया जाता था कि सोवियत यूनियन के सैटेलाइटों को इन एयरक्राफ्टों के बारे में कोई भनक ना लगे। दोस्तों, कोल्ड वॉर में अमेरिका के सक्सेस के पीछे रेड ईगल Squadron का एक बहुत बड़ा भूमिका था। 1970 और 1980 के दशक के कई सारे एरियल एक्सरसाइजेज में अमेरिका के रेड Squadron एयरक्राफ्टों के काफी बड़ा भूमिका था। इस दरमियान माना जाता था कि अमेरिका हर एक तरीके के एक्सरसाइज में कोई ना कोई सोवियत एयरक्राफ्टों को दुश्मन के एयरक्राफ्ट के रूप में जरूर इस्तेमाल करता था। इवन इससे अमेरिकी एयरफोर्स के पायलट को खाली नहीं बल्कि अमेरिका के नेवी के पायलट और अमेरिका के एयर डिफेंस को भी काफी कुछ सीखने का मौका मिला। दूसरी तरफ ये जो एक्सरसाइजेज होता था ये कई तरीके के पैटर्न में होता था, जिनमें वन एंड वन मतलब एक के खिलाफ एक एयरक्राफ्ट, टू ऑन टू मतलब दो एयरक्राफ्टों के खिलाफ दो एयरक्राफ्ट, या फिर टू ऑन वन मतलब दो अमेरिकी एयरक्राफ्टों के खिलाफ एक सोवियत एयरक्राफ्टों का भी इस्तेमाल किया जाता था। इवन दोस्तों इसके अलावा अमेरिकी वी फिफ्टी टू बॉम्बर और सी वन थर्टी जैसे ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों के खिलाफ भी एक्सरसाइजेज में रेड ईगल के मिग एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल किया गया ताकि इन एयरक्राफ्टों को ऐसे इंटरसेप्शन के खिलाफ भी अभ्यास किया जा सके। एक्सरसाइज के दरमियान रेड ईगल एयरक्राफ्टों के एक ही मकसद था और वो था किसी भी हालत में लड़ाई को जीतना। कई बार ये काफी जल्दी भी हो जाता था और कई बार इसके लिए लंबा समय तक इंतजार भी करना पड़ता था। पर दोस्तों अमेरिका के लिए एक्सरसाइज का असल मकसद अपने फाइटर पायलटों को सोवियत के एयरक्राफ्टों के खामियां और उसके वीकनेसेस को ढूंढना, ताकि लड़ाई में कभी इन एयरक्राफ्टों का सामना होता है तो अमेरिकी पायलटों को ये पता रहे कि कैसे सोवियत पायलटों के खिलाफ लड़ाई को अंजाम दिया जा सके। दोस्तों रेड ईगल Squadron के एयरक्राफ्टों का एक बड़ा पहचान लाल कलर का स्टार भी है। हर एक एयरक्राफ्ट में लाल कलर का स्टार बना हुआ रहता था, लेकिन ये सोवियत एयरफोर्स के एयरक्राफ्टों के जैसे सफेद बॉर्डर से नहीं बल्कि येलो कलर के बॉर्डर से बांधा हुआ होता था। पर 1980 के दशक समाप्त होते होते अमेरिका के रेड ईगल Squadron का भी समाप्ति हो गया, क्योंकि इस समय एक तरफ जहां पे इस Squadron को मेंटेन करने के लिए फंड को कम कर दिया गया तो वहीं पे सोवियत यूनियन के अंदर नया फोर्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट के डेवलपमेंट भी शुरू हो गया और 1990 आते आते सोवियत यूनियन भी टूट गया। दोस्तों वैसे अगर देखा जाए तो सोवियत यूनियन टूटने से पहले ही अमेरिका का ये Squadron कमजोर हो चुका था, क्योंकि तब तक इस Squadron में इस्तेमाल होने वाले एयरक्राफ्टों के मकसद भी लगभग लगभग खत्म हो चुका था। Squadron नंबर 4477 के मिग एयरक्राफ्टों को आखिरी बार 4 मार्च 1988 में फ्लाई किया गया, जबकि 1990 आते आते ये भी घोषणा कर दिया गया कि इस Squadron को आखिरकार बंद कर दिया जाएगा। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।